हाँ भाई, सभी लोगों को नमस्कार, क्या हाल चाल है? अब होगा संगम 18 दिसंबर सुबह 10 बजे। हाँ जी, क्या हाल चाल है सभी लोगों को नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत आप सभी लोगों का आपके अपने परिवार प्रेपकर यूट्यूब चैनल पर। क्या हाल चाल है जी, क्या बढ़िया हो, अच्छे हो? सुबह सुबह का मौसम है, जो सीरीज हमने चला रखी थी सुबह का नाश्ता सीरीज, उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज हम दो तीन राज्य कवर करेंगे, क्योंकि इतना इन राज्यों में है नहीं कि आपको एक एक राज्य ही करो, क्योंकि आज हम कवर कर सकते हैं हिमाचल कवर कर लेंगे, हिमाचल के बाद यूपी कवर कर लेंगे और हरियाणा कवर कर लेंगे। हरियाणा, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, ये नॉर्थ वाला ऊपर वाला जो एरिया अपन ने पूरा कवर कर लिया है, हरियाणा करेंगे, फिर उससे आगे गुजरात, राजस्थान और फिर नॉर्थ ईस्ट में चलेंगे और फिर लास्ट में साउथ में चलेंगे। ठीक है, इस तरीके से कवर कर रहे हैं। तो भाई आज है अपने नेशनल पार्क इन हिमाचल प्रदेश। अभी हम पढ़ रहे हैं हिमाचल प्रदेश में स्थित जो राष्ट्रीय उद्यान है उनके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे, उनकी विशेषताएं देखेंगे। एग्जाम्स की बात करूं तो चाहे बच्चा यूपीएसआई का एग्जाम देना, चाहे कांस्टेबल का एग्जाम देना, चाहे टीचिंग का सीटेट का एग्जाम देना, कोई सा भी एग्जाम दे लो, सभी परीक्षाओं में अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। मैंने बताया था स्वर्ग से लेकर नरक तक जितनी परीक्षाएं होती हैं तमाम परीक्षाओं में यहां से सवाल पूछे जाते हैं और राष्ट्रीय उद्यान से लगातार इन दो तीन सालों में तो बहुत ज्यादा ही पूछे जा रहे हैं, कुछ ज्यादा ही सीरियस हो गया एग्जामिनर इनको लेकर। तो सबसे पहले है ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क। सबसे पहले याद रखने वाली बात यह है कि ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है हिमाचल में। कहां पड़ता है? हिमाचल में पड़ता है, हिमाचल में पड़ता है, कुल्लू क्षेत्र में पड़ता है। यूनेस्को विश्व धरोहर में यह शामिल है। याद रखना, ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क विश्व धरोहर में शामिल है और इसलिए भी शामिल है क्योंकि बहुत सारे यहाँ पे जलवायु क्षेत्र आपस में मिलते हैं। यहाँ अल्पाइन क्षेत्र भी मिलता है, हिमनद भी मिलता है, समशीतोष्ण और उपवन के क्षेत्र भी मिलते हैं। ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क याद रखना, Great Himalaya National Park is in Himachal, ये हिमाचल में है और इसे विश्व धरोहर में शामिल, यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर में भी शामिल किया गया था। अगला नेशनल पार्क देखते हैं, अगला राष्ट्रीय उद्यान देखते हैं, काफी चर्चा में रहने वाला और बहुत ही सुंदर सा पिन वैली नेशनल पार्क, और अपनी ये जाना जाता है बहुत ही अच्छी पर्यटक के लिए, पर्यटन के लिए Pin Valley National Park. Spiti घाटी के ठंडे रेगिस्तान रेगिस्तानी आवास यहाँ पे देखने को मिलते हैं। यहाँ पिन वैली नेशनल पार्क इसलिए भी फेमस है, लाहौल स्पीति आजकल बहुत लोग आ, मतलब वांडरर बन रहे हैं ना लाहौल स्पीति की, अपनी अपनी हाँ रॉयल एनफील्ड लेकर हाँ लाहौल स्पीति घूम के आए बाइक पे, वो पागलपन जो बच्चे करते हैं ना, हाँ ये बड़ा चल रहा है आजकल की वंडर, सबको वांडरर बनना है। मतलब कल ही मेरे एक बच्चे से बात हो रही थी, कह रहे एक बच्चा कह रहा है कि सर मैं कमाना नहीं चाहता, मैं क्या करना चाहता, सर ट्रैवलर बनना चाहता हूँ। मैं बेटे जिस हिसाब का तू है ट्रैवलर भी नहीं बन पाएगा क्योंकि उसमें भी मेहनत चाहिए। यहाँ वनस्पति कम है, रेगिस्तानी, यहाँ पे ठंड ठंडा रेगिस्तान मिलता है। कैसा रेगिस्तान मिलता है? ठंडा रेगिस्तान मिलता है, दूर दूर तक कुछ नहीं दिखता। ये काला काला काराकोरम जैसा यहाँ पे रेंज नजर आती है। आगे यहाँ पे बाकी हिमालय की रेंज भी नजर आती है। पिन वैली नेशनल पार्क, ये भी कहाँ है? हिमाचल में स्थित है। और आजकल बुलेट वालों के लिए ये ज्यादातर पर्यटन स्थल आ, काफी फेमस हो रहा है। यहाँ पे तेंदुआ मिल रहा मिलता है, हिम तेंदुआ वगैरह यहाँ पे मिलता है। अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यानों की, काफी महत्वपूर्ण है अपन लोगों के लिए और उन बच्चों के लिए जो उत्तर प्रदेश से संबंध रखते हैं। भाई दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है उत्तर प्रदेश में, तराई पारिस्थितिक तंत्र मिलता है, ये याद रखिएगा। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में तराई पारिस्थितिक तंत्र मिलता है, लंबे और घास के मैदान यहाँ पे देखने को मिलते हैं। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान से भारत और नेपाल की सीमा भी मिलती है। अभी उत्तराखंड का जब मैंने बताया तो भारत और चीन की सेना पर एक राष्ट्रीय उद्यान बताया था, क्या बताया था उसे कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा। और ये दुधवा राष्ट्रीय उद्यान दुधवा टाइगर रिजर्व का हिस्सा है, ऑब्वियस सी बात है दुधवा टाइगर रिजर्व, यहाँ भी टाइगर भी मिलते हैं, यहाँ पे टाइगर देखने को मिलता है, बारहसिंगा देखने को मिलता है, ये नहीं देखने को मिलता, ये जबरदस्ती की फोटो लगा रखी है, गलत फोटो है ये। ये दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, तो याद रखना ये तराई पारिस्थितिक तंत्र में देखने को मिलता है और भारत नेपाल की सीमा यह साझा करता है। भाई अब देख लेते हैं हरियाणा का राष्ट्रीय उद्यान देख लेते हैं। हरियाणा में ज्यादा कुछ चर्चा में राष्ट्रीय उद्यान रहते नहीं है, काफी कम राष्ट्रीय उद्यान है मेरे हिसाब से, जो मुझे लगता है और मैंने जो पढ़ा है आज तक। यहाँ पर मिलता है हरियाणा में सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान। हरियाणा में कहाँ है सुल्तानपुर? नाम से ही लग रहा है ना हरियाणा का होगा। हरियाणा राष्ट्रीय, हरियाणा में मिलता है सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान और इसे पूर्व में सुल्तान पक्षी अभ्यारण्य के रूप में जाना जाता था। पहले ये पक्षी अभ्यारण्य था, पक्षियों के लिए जाना जाता है और कई प्रवासी पक्षी भी आते हैं यहाँ पे, छोटी मोटी झीलें भी हैं, तो इसलिए ये जाना जाता था। अब इसका नाम सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान हो गया है। यहाँ टाइगर तो नहीं मिलता है लेकिन पत्थर बहुत मिलते हैं और पथरीली उबड़ खाबड़ यहाँ पे जमीन आपको देखने को मिलती है। इसके अलावा एक और मिलता है, एक और राष्ट्रीय उद्यान है हिमा, एक और राष्ट्रीय उद्यान है हरियाणा में, कलेसर, कलेसर नेशनल पार्क, कलेसर राष्ट्रीय उद्यान। और यहाँ पे शाल के वृक्ष आपको देखने को मिलते हैं। इस तरीके से ये शाल के वृक्ष होते हैं, काफी घना सा जंगल है। लेकिन यहाँ पर ज्यादा यदि जंतुओं की बात करूँ तो पशु पक्षियों की कमी बहुत है यहाँ पे, ज्यादा जंतु इसके अंदर है नहीं कलेसर राष्ट्रीय उद्यान में। तो कलेसर और सुल्तानपुर दो राष्ट्रीय उद्यान कर लिए हमने हरियाणा के अंदर। तो इस तरीके से हमने आज कौन कौन सा कवर कर लिया बच्चा? <coughs> हमने <coughs> हिमाचल कवर कर लिया, <coughs> यूपी कवर कर लिया और हरियाणा कवर कर लिया। तीन हमने कवर कर लिया, इससे पहले तीन और कवर कर चुके, छह राज्य हो चुके। अगली क्लास में गुजरात के बहुत ही अचंभित करने वाले बेहतरीन बेहतरीन से राष्ट्रीय उद्यान की बात करेंगे। गधों का राष्ट्रीय उद्यान भी है जहां गधे मिलते हैं और बहुत ही सुंदर सुंदर जगह, सुंदर, वो देखो कितना प्यारे सुंदर राष्ट्रीय उद्यान है यहाँ पे। आ, ये कल बात करेंगे, कल जब कल सुबह का नाश्ता आएगा तब गुजरात के राष्ट्रीय उद्यान आएंगे, परसों राजस्थान के आएंगे। इसी तरीके से आप लोग देखते रहिएगा और कमेंट में जरूर बताइए बताया करो, रोज बता दिया करो। कमेंट में मुझे नहीं लगता कुछ जाता है कि आपको ये सीरीज कैसी लगती है। आपका यदि आपको मतलब उत्साह होगा, आपका पॉजिटिव एटीट्यूड होगा तो इसे और भी चीजों में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे, इसका टाइम एक्सटेंड बढ़ाने की कोशिश करेंगे। बाकी इसी तरीके से सपोर्ट के साथ चलते रहो भाई। और आज जो शायरी मैंने नहीं कही थी वो कह देता हूं कि सुना है उस समुद्र को अपनी लहरों पर गुमान आया है, सुना है उस समुद्र को अपनी लहरों पर गुमान आया है, हमारी भी कश्ती वहां ले चलो जहां सबसे गहरा तूफान आया है। ठीक है बात, तो इस तरीके से ही और इसी जोशो जुनून के साथ क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलिएगा, दोस्तों संग शेयर करना ना भूलिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट जरूर करके कमेंट जरूर करके बताइएगा कि आपको क्लास कैसी लगती है। मिलते हैं आपको अगली क्लास में। नाश्ता कम ही होना चाहिए, बाद में लंच अधिक हो जाता है, कोई बात नहीं। मिलते हैं आपको अगली क्लास में, तब तक के लिए ध्यान रखना, ख्याल रखना, छोटों को प्यार, बड़ों को आदर। Thank you so much, धन्यवाद।